गाज्याबाद में ठंड कपर को बढ़ता जा रहा है। साथी जिला सेकारी होस्पिटल से प्राइवेट अस्पतानों में मरीजों की संक्या बढ़ती जा रही है। वहीं डाप्टरों का कहना है कि करकडाती ठंड से छोटे बच्चे वे बुजरुक लोगों को बचना चाहिए। इस ठंड के मौसम में बुजरुक लोगों को हाट अटेक और शोट मेया का आंदेशा ज्यादा बना रहता है। डोग साब लगाता है ठंड का प्रकूप बढ़ता जा रहा है और ठंड का टेमपेचर जो है तीन और चार तक पहुच चुका है। ठंड से किस परकास से बचना चाहिए हो क्या-क्या खत्रे रहते हैं ठंड से। बिल्कुल सही बात है कि इस बार ठंड बहुत जादा है उत्तर भारत में और गाजयाबाद और NCR में भी बहुत जादा ठंड है। पिछले 15-20 सालों में मैं देख रहा हूं कि यह सबसे जादा ठंड है ठेटुरन है सबको। और इसमें जो सबसे जादा परिशानी है चोटे बच्चों को और बड़े बुजूर्गों को जो है ठंड से बचाव की बहुत जादा समश्या है। बहुत जादा ठंड में घुमने से करने से मतलब ठंड का प्रकूब बढ़ने से कई बार हार्ट अटेक का भी बुजूर्गों में प्रभाव पढ़ सकता है। क्योंकि खून की नसे जब शिकूरती है ठंड की मज़े से तो बो हार्ट अटेक का भी आसर आ सकता है ऐसे में और इसके अलावा जो एस्थमा डमाग के जो पेशेंट है क्रोनिक ब्रॉंकाइटिस के सी ओपीडी के खांसी के जो मरीज हैं जिनको लगातार सांस की तकलिप बहती है उनको इससे ज़्यादा बचाव करना चाहिए द congratulate you । इसके अलावा है रून कोगर और की लिए हीटर का ईस्तेमाल गर्मपानिकी द्धेली का इस्तमाल किया जा सकता है लें जो आग जलाके अंगिठी जलाके कमरे में सोना है वो खतरनाग सावित हो सकती है क्योंकि अंगिटी से आग जलाने से कमरे की oxygen कम हो जाती है वो सांस में डिक्कत पैदा कर सकती है और कई बार सोते-सोते आदमे को को पताने चलता और उसको हईपोक्षिया यानि बोडी में अक्षिजन की कमी होने से कई बार मोत होने का डर भी ऐसा रहता है खुली हवा में वैसे अगर खुले में जो लोग रह रहे हैं उनको भी आसरा जो सरकार की तरफ से नगर निगम की तरफ से मिलना चाहिए कि वह भी में रहे बंद चार दिवारी में बंद में रहे और अगर खुले में फिर भी रहना पड़ता है तो अलाव जलाके यानि कुछ उससे जो है ठंड को बगाया जा सकता है लेकिन उससे फिर प्रदूशन की प्रवल्लम बढ़ जाते है हुँ हुँ हुँ